जैसे मैंने का मुझे एक ही चीज समझाई वो है जैबीम क्योंकि मेरे लिए ये एक नया अनुभव है जैबीम एलर गो मैं करनाटक के लिए और साउथ के लिए नया हूँ लेकिन समस्या चाहे 2000 किलोमेटर उधर हो या इधर हो समस्या एक जैसे बस थोड़ा सा सवरूप बदला है कहीं सरकार हमसे चीन रही है कहीं सरकारी गुंडे हमसे चीन रहे हैं और कहीं कोट के मादद हमसे चीना जा रहा है लेकिन चीना जा रहा है दिया कुछ नहीं जा रहा है मैं आज जब आया तो आने के बाद यहां बैंगलोरिय के इंस्पेक्टर मेरे पास पोचे और एक मामले में एक अप्लिकेशन पर मुझे साइन कराएं कि आप यहां कुछ बोलोगे नी मैं जो बोलना चाहता हूं मैं बोलूंगा और मैं मुकदमों से जेलों से नी डरता हूं नानों बैंगलोरिय के बंद तक्ष्ना पोलिस इंस्पेक्टर ब्रो ननन बंदो संपर्क्सिद्रों उन्द विशिग समंध्पटन्ते नन इंद सही हाकस कोंड़ों और अच्छा होगा कि आप बदाए जागे मुक्ख्यमंत्री को कि जो मांग हम कर रहे हैं वो लेके जाएंगे ये आपको अगर आप आप जंता गुम्रा करना चाता तो खतम करें बहुत दिनों गया बहुत लंबी लडाई होगी है मैं अगर अपने बारे में कहूं तो मैं एक परदेश है यूपी उत्तर परदेश और उसमें एक जिला है सहरनपुर उसमें एक छोटा सा गाउं है छुटमलपुर मैं वहां से आता हूं और मेरे मैं एक दलित परिवार से हूं एक सामाने परिवार से हूं मेरे फादर एक प्रैमरी स्कूल में टीचर थे और मेरा हुद्ध है मैंने बच्पन से संगर्स ही सीखा है अगर आज आप मुझे यहां जानते हैं और आपने सम्मान के लिए मुझे यहां बुला है तो मेरी एक ही पहचान है वह संगर्स तो इस संगर्स को मैं कायम रखना चाहता हूं और यहां आकर जो आपकी आँखे जो मेरे सामने लोग बैटे में वो कह रही हैं कि समस्या गंबीर है और हमें इसका हल निकालना पड़ेगा अगर आप रात को इस से में भी जाग रहे हैं तो इसका मतलब कुछ गलत हो रहा है और अगर अन्याय के खिलाब अंदोलन नहीं होगा हम लोग खड़े नहीं होंगे तो वो न्याय के लिए खत्रा बन जाएगा उसलिए यह जो हो राई यह रुपना चाहिए नन बग्गे नान सोल्पा हेल कोड़ दादरे नान बंदिरु अंत प्रदेश उत्तर प्रदेश राज्या अलिना सहरानपूर जिल्लेया ओंदो चन्न ग्राम दिन्द बंदिरोनु सामान्या दलित कुटुम्ब वंदरली कुट्टिरोधो तंदे प्रैमरी शालेया शिक्षक्रागिद्ध वरो नन्न बालिदिन्दा नान कल्तिरोध यनोंदरे संखर्षा इवत्तु निव ननननना इल्ली तंक करसीद्रे अधुक्य कारणा यनोंदरे नान माटकोण बंदिरु वंद्धा संखर्षा अधे ननन गुरुत्तु मत्तो आ संखर्षवन्ना नान मुंदुक्कु कूड इदे नव यद्धी निली लिल आंदरे अदर इंदा न्यायक के तोंदर यागते हागागी इन्यायद विरुद्धी ओ रहत दली ना वेलरु कुड़ा जो तेगुडिदी भी मैं बाबा सहाब को मानता हूं और मेरे आदर से साब काशी राम मैंने उन से सीखा है मुझे नहीं पता कि आने वाले कल में क्या होगा लेकिन ये सच है कि अगर आज आप यहां बैटे हैं और मैं जिनके बराबर में बैठा था मैं उनका नाम भी सहीतने नहीं जानता हूं लेकिन अगर आप 102 साल की उमर में यहां बैठे है और उनके साथ जो यह लोग यहां स्टेज पर हैं सामने बैठे है इससे सबस्ष होता है कि यहां का जो खून है वो संगरसिल खून है वो करांतिगारी खून है और वो जो जोस यहां देखने को मिल रहा है जो उमर का मोताज नहीं है चाहे वो 15 साल का हो चाहे वो 20 साल का विक्ती हो चाहे वो 30 साल का हो चाहे 102 साल का हो तो यह इसस पर्ष होता है कि यह जगा सीखने के लिए तो हमें यहां से सीखना चाहिए मैं परियास करूँगा मुझे जब भी मोका मिलेगा मैं आऊंगा एक दो महिने के लिए आँ सीखने के लिए इल्ली नानो हेल्बेक आगीरों मात कड़े नदर नन गे बाबा साहेब रली नम केईदे ननना आधर्षा साहेब कांशीराम आवरों आवरींदा नान कल्ति दीनी नाढ़ एनागत्ते गोत्ति लला आधरे इवत्तिन मट्टके नावल्रू इल्स सेरिधी वींदर इल्ली यार जोत्ते के ननन वेदिके हंच कोणुड़ी तीनो वहार समलाग नान कूतीदीनों आवरूनूरा यड़ु वर्षदा खिरीरों आदरु कूड़ु इल्ली इहो राट ली यावरू नम्जुद्धल कूतीदेर इल्ली अनेकरु वेदिकेमेल कूतीदेरें मैं दो घटनाओं का जिकर कर रहा हूं एक सोनभद्र यूपी की है और एक तुगलकाबाद दिल्ली की है और दोनों ही आपस में अटैच है और अब करनाटक आके भी लग रहा है कि घटना यहां भी सेम है आप इसे मेरे बादी ट्रांसलेंट करना खराब हो जाया का तुगलकाबाद इस्ट दूरु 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 सो साल से काबी थे हम लोग सोन भद्र में आदी वर्सी समाज के लोग और सरकारी तंत्र की मदद से वो जमीन हमसे छीन ली गई कुछ लोग आते हैं भीड के रूप में और आते ही गोली चला देते हैं और दस लोग मर जाते हैं यहां जानवर की जान की किमत है लेकिन इनसान की जान की किमत नहीं है तो सोन भद्र में जो हुआ वो महज एक इत्तफाक नहीं था वो एक साजिस थी और वो साजिस यह थी कि सरकार उसमें सम्मलित थी उस दिन जो सारे अधिकारी मां मुझूद थे सबके नंबर बंद थे जिनके नंबर बंद नहीं थे वो नोट रिजिबल थे कि हम उन तक उन तक पहुंची नहीं पा रहे थे और इस बीच ये सारी घटना हुई संघर्स भी हुआ लेकिन हमारे लोग चले गए दूतरी घंटना तुगलगाबाद की है जहां हम लोग 600 साल से काबिज थे संसिरोमनी सत्कूर रविदास जी महराज जो रविदास है कौम के कुलगुरू है उनका एक मंदिर था जो 600 साल पहले उनके नाम जिसकी रिष्ट्री है मतलब एक कागज है जो उनके नाम है जो उस समय के राजा सिकंदर लोधी ने दिया है और सरकार उसे हमसे ले नहीं पारी थी तो उसके लिए माध्यम कोट को बनाया गया और 600 साल से जिस पर जमीन पर हमकाबी थे वो हमसे छील ली गई सरकार ने डंडा चलाया और 10,000 पुलिस वाले लगाकर वो जमीन जो है डिडिये दिल्ली डेवलोप्मेंट ओथर्टी के थुरू जो है तुडवा दी गई वो अथियासिक भूमी और जिसका विरोध पूरे देश में हो रहा है कल मैं पंजाब में था जमीन से जुड़ी वी और एथियासिक जमीन से जुड़ी वी है और जो यहाँ मुझे पता लगा ए मैं एक परिवासा बता देना चाहता Nom सरकार किसे कहते हैं जो लोग हिंदी समझते हैं और समझ जाएंगे और जो नहीं समझते हैं उनको बहन बता देगी की बाद में कि सरकार लोगतंत्र यह है कि सरकार की जिम्मेदारी है कि आखरी व्यक्ति की मदद करने की जो राज्य में उस देश में कहीं भी रहता है उसको घर परदान करने की उसको रोजगार परदान करने की उसको खाना परदान करने की उसको एजुकेशन परदान करने की ये डेमोकरिसी है, उसके अधिकारों को सुरक्षित रखने की, उसकी सुरक्षा करने की, अंतीम वेक्ती तक की जिम्मेदारी इस देश के प्राइम मिनिस्टर की देश के लिए और परदेश के लिए परदेश के मुख्यमंतरी की बनती है, लेकिन यहां तो लोकतंतर का भी कुछ और है, जिनके लिए सरकार है, वो सरकार से मांग रहे हैं, कि हमें रहने के लिए घर दे दी, जिम्मेदारी है, डेमोकरिसी में यह जिम्मेदारी है कि वो आपको दें, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है, तो यह सरकार, लोकतंतर की सरकार नहीं लग रही है, यह सरकार, राय तंतर की सरकार लग रही है जो आज इसकी वैसे हम लोग आज रात में याँ इकट़ा हुए हैं, जाग रहे हैं तो यह लोग तंतर की परिभासा नहीं है कुछ लोगों ने अपने निजी इत के लिए लोग तंतर की परिभासा बदल दिये और जहां तक मैं जानता हूँ यह संगर्स यहां बड़े लंबे समय से चल रहा है तो हमें चीजों को समझना होगा कि कहीं कुछ खामी रही है अगर हम सफल नहीं हो पा रहे हैं तो कहीं न कुछ खामी रही है जो लोग संगर्स करते हैं मैं उनको सलूट करता हूँ लेकिन उस खामी को पूरा करके आज समय है एक चुट होके इस लड़ाई को मजबूत करने का और सरकार को चैलेंज करने का कि आप डेमोकरिसी हमें ना सिखाएं हम डेमोकरिसी समझते हैं आप हमारे अधिकार हमें दें जिस जमीन पे हम काभी जहें हो चाहे प्राइवेट हो या सरकारी हो वो हमें दें अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो ऐसी लोगतंतर में ऐसी सरकार का कोई फाइदा नहीं है सरकार जनता के लिए होती है, पुझी पतियों के लिए नहीं होती है, सरकार सब की होती है, सरकार एक वेक्ति की नहीं होती है तो आज जो कश्ट यहां मैसूस हुआ है उस तकलीब को दूर करने के लिए जितना भी प्रयास हम से किया जाएगा हम लोग करेंगे और मैं विश्वास दिलाता हूँ कि हमारे पास खोने का कुछ नहीं है लेकिन इन आखों में जो तड़फ है जो बहने माताय मेरे सामने बैठी हैं बुजर्ग मेरे सामने बैठे हैं उस विश्वास को कमजोर होने नहीं देंगे हम लोग ये जो लोग यहां बैटे हैं मैं वेक्त की तुरूप से किसी के स्टेटमेंट का समर्थन करूँ या ना करूँ लेकिन ये सच है कि जो गलत हो रहा है उसके खिलाफ हमें खड़ा होना पड़ेगा और जो लोग यहां बैटे हैं उनकी जिम्मेदारी बनती है कि ये जो लोग यहां बैटे हैं ये आपके सामने जो लोग बैटे हैं उन पर भरोसा करते हैं वो भरोसा कमजोर नहीं पढ़ना थी अगर वो भरोसा कमजोर पढ़ जाएगा तो कोई किसी पर भरोसा नहीं करेगा अब जो बात मैं कहने वाला हूँ जैसे मैंने बता है मैं इसको परिभासित करूँगा कि मैंने जो कहा वो सच है कि कई सरकार पूझी पतियों को देने के लिए हमसे जमीन छीन लेती है सफते दामों पर उन्हें दे देगी और हमारे घर उजाड़ देगी और लोग कहते हैं कि आप सविधान की बात करते हैं तो सविधान की तो आर्टिकल पांच की अनुशुची पांच में लिखावा है कि जंगल की जमीन हमारी आदिवासियों की वो संपत्ती हमारी है वो आप हमसे छीन नहीं सकते वहाँ जो पैदा होता हो तो हमारा है लेकिन फिर किस राइट से आप छीन लेते हो अगर सरकार खुद नहीं छीन पाती तो सरकारी गुंड़े लगा रखे है इंडियन पुलिस एक्ट इसलिए बना कि अंग्रेजों को लगता था कि यहां के लोगों उपक के साथ सीधे हमें भिटने की बजाए हमें यहीं के लोगों उनके सामने खड़ा करना है तो इसलिए इंडियन पुलिस एक्ट बना और आज भी पुलिस उसी भूमिका में है किसी गरीब की जमीन छीन लियो सरकार के कैसे, हमीर के कैसे तुरंद पहुंच जाती है किसी गरीब ने लोन लिया हो उसको उठा के जेल डालने तुरंद पहुंच जाती है यहां गुजराश से जो एक चोरों के ठग हैं और उनकी जो पूरी टीम है वो देश को लूट के चली गई है विदेशों में उनकी ना जाँच होती ना उनको अरेश किया जाता तो यह सरकार जो है बिल्कुल कमजोड हो के विरोधी है जो काम गुंडे और सरकार मिलके नहीं कर पाती तो वो जजो दुआरा करवाती है मैं नयाय पालिका का सम्मान करता हूँ लेकिन जिस तरह के फैसले लगातार आ रहे है जैसे अभी एक फैसला है ता अधिवासियों खिलाब क्यों उनको जमीन से बेदखल करके वहाँ से निकाला जाएगा जबकि सविधान यह नहीं कहता तो कुछ फैसले सविधान को ताक पे रखके हो रहे है जैसा स्सेस्टी एक्ट में आया जैसा अभी तुकलका बात रविधास मंदिर पे आया तो इससे एसपश होता है कि सरकार का दबाव सारी एजंसियों पे है चाहे वो आईबी हो चाहे वो CIB हो CBI हो चाहे वो Income Tax हो चाहे वो ED हो चाहे वो RBI हो तो चाहे वो election commission हो चाहे वो अन्य कोई संस्ता हो और अब तो RTI को भी नो ने अपनी तरफ खीच लिया अब तो RTI की सतंत्रता खतम कर दी तो इसका मतलब सरकार कही सारे पर जुड़ी सिरी भी काम कर रहे हैं क्योंकि मैं नहीं कह रहा हूं चार जज सुप्रीम कोट के बाहर निकल के आते हैं और प्रेज कॉंपरेंस करते हैं काला दिन था भारत के लोकतंत्र का कि लोकतंत्र खत्रे में हैं सरकार अस्तक शेप कर रही है तब ये सरकारे कमजोरतियाथ तो बहुत मजबूत हैं तो नियाए पाली का साथ भी भरोर सा हमारा उठता जा रहा है लेकिन संगर्स का रास्ता खुला हुआ है जादा से जादा अगर अन्याए खिलाप आवाज उठाएंगे तो क्या करेंगे गोरी लंकेश की तरह मार देंगे कुलबर्गी की तरह मार देंगे मर जाएंगे बिलकुल मर जाएंगे लेकिन अगर अन्याए होगा तो चुप रहके हम लोग दोसी नहीं बनना चाहते क्योंकि बाबा साब कहते हैं कि अन्याए करने वाले से अन्याए सहने वाला जादा बड़ा दोसी होता है तो हम अन्याए नहीं सहेंगे जो गलत हो रहा उसके खिलाब आवाज उठाएंगे ये जो पॉलिसी ये लोग बना रहे है कि अगर कोई बोलता है तो उसके खिलाब मुकदमा करते है तो मैं बता देना चाहता हूं यहां के CM को और पुलिस के मांतेम से जाके बताना कि अन्याय के खिराब जो लोग लड़ते हैं जो स्वाबी मानी लोग हैं वो जेल और मुकदमों से नहीं ड़ते और मैं तो इंतजार करूँ है साउथ की जेल का कि जब मुझे उस जेल में जाने का मुखा मिलेगा करानतिकारी जो हैं अपने संगर से जो हैं साबित करेंगे कि बलिदान दे के जेल हमारा रस्ता थोड़ा ही रोक लेगी तो मुझे लगता है साउथ की जेल बुला रही है मैं 16 मेने की जेल काट का आया हूं नहीं वाए भे मुझे लगता है कि इस हक अधिकार की लड़ाई को मजबूत करने के लिए साउथ की जेल बुला रही है तो साउथ के बिना तो भारत रादूरा है तो साउथ के बिना चंच्छेघर है तो मेरा तो पूरा प्रयास रहेगा कि अगर इस लड़ाई में जेल भी जाना पड़ा तो सबसे आगे रहेंगे हम लोग कभी मोका नहीं देंगे जो यहां भीमानमी की टीम काम कर रही है मैं उनसे निवेदन करता हूँ और मेरे आदेश भी है कि इस लड़ाई को इस संगर्स को मजबूत करें क्योंकि आज ये इधर हो रहा है कल ये आपके साथ होगा आज ये जमीन की लड़ाई नहीं है कल ये जो जिस घरों में आप रह रहे हैं सरकार को अधिकार है उनको छीनने का भी उनको भी छीन लेगी कल जो अधिकार है आपको सविधान मिले उनको भी शीन लेगी वो तो काम कर रहे हैं न कि सविधान खतम किया जाए मेरी राय है कि संगर्स में जो सविधान के साथ खड़े हैं उन सब लोग को एक जुठ होना चाहिए चाहे वो दलित हूँ चाहे वो मुस्लिम हूँ आदिवासी हूँ पिष्डे वर्क के लोग हूँ या वो लोग हूँ जो सविधान के साथ खड़े हैं मेरा डिवेदन है कि लोग तंत्र से ही इस देश में नियाय जिंदा है तो नियाय को जिंदा रखने के लिए आप लोग को एक जुठ होना पड़ेगा और आपकी एक जुठता ही इस सरकार के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है क्योंकि वो आपको एक जुठ नहीं होने देना चाहती चाहे वो तरह-तरह के मामले खड़े करके आपकी एक जुठता को तोड़ती है लेकिन आज समय है कि आप लोग एक जुठ हो जाओ और ये संगर जब तक चले बिना स्वार्थ के ये समझते हूँ कि जरूरी है इसमें भूमिक आदा करें और जो जितना चल सकता हो चले मेरा परियास रहेगा कि मैं इसे नेस्टन लेवल पे मजबूत करूँ क्योंकि मुझे जो संगर से पहचान मिली है मैं परियास करूँगा कि राष्टे लेवल पे इसको ले जाके इस परेशानी को पूरी दुनिया को अगवत कराऊं